हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम देखिए त्यौहार है तो त्यौहार वाली पूड़ियाँ बनती हैं या कभी कुछ ना खाने का मन करे तब भी बनता है। तो ये देख सकते हैं सारे मसाले हैं, उड़द की दाल। देखिए ये हम एक प्रीमिक्स बनाना आपको बताएंगे जो कि आप किसी भी समय इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए चार स्पून ले ली हमने सौंफ, चार स्पून धनिया, एक स्पून ज़ीरा, ये छोटी सा गरम मसाले के टुकड़ा, ये लकड़ी का जो दालचीनी होती है उसका, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची जो काली वाली आती हैं, और ये पंद्रह से बीस काली मिर्च, दो से तीन लौंग क्योंकि गर्मी है इस समय इसलिए, एक स्पून के करीब हींग और मिर्च आप स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। ये हमारे कस्तूरी मेथी, ये उड़द की दाल एक बाउल। तो इसका देखिए पहले हम प्रीमिक्स बनाना बताएंगे और फिर हम बताएंगे इसका मसाला, ठीक है। तो दोनों चीज़ें हम बताएंगे। पहले इतनी इंग्रेडिएंट को हम आपस में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि मसाला लंबे समय तक हमारा यूज़ हो, किसी भी कचौड़ी में आप ये मसाला डाल करके बना सकते हैं, बहुत यम्मी टेस्टी है। तो दाल को हटा देंगे, सिर्फ मसाले को ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए हम दोनों तरीके का बना करके दिखाते हैं आप लोगों को। पहले बनाएंगे मसाला। देखिए ये सारी, देखिए धनिया इसमें हमने थोड़ी मतलब दो स्पून रखी है, हमने चार स्पून धनिया ली थी। तो देख सकते हैं क्योंकि थोड़ा सा स्पेस कम था, आप लोगों को क्लियर साफ दिखाई दे इस वजह से हमने ऐसे ऐसे किया था। तो ये सारे मसालों को हल्का हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लिया है और अब इसे हम ग्राइंडर में डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो इसका तो हम मसाला बना लेंगे। तो देखिए दाल समेत जो मसाला पीसा था हमने उसको अलग बना करके रख लिया है। ये हो गया हमारा प्रीमिक्स दाल के साथ, ये उड़द की दाल के साथ है। और इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं लगभग लगभग बीस से पच्चीस दिन, क्योंकि इसमें गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, दाल की वजह से हो सकता है कीड़े आ जाएं, तो इस वजह से हम नहीं कह सकते कि इससे ज़्यादा स्टोर करें आप। फ्रिज में आप लगभग दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये देखिए हमने दोनों तरीके का बनाया है। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए जो हमने थाली में अलग मसाला रखा था तो उसको भी हमने ग्राइंड करके रखा है। तो देख सकते हैं सेम क्वांटिटी है कि हमने इसीलिए सेम क्वांटिटी का मसाला भी अलग ग्राइंड करके रखा है और सेम क्वांटिटी का दाल भी, क्योंकि हमें आज बनाना है कचौड़ियाँ, क्योंकि हमारे बच्चे का बर्थडे था है, तो उसके लिए हम बनाएंगे ये कचौड़ियाँ। हो सकता है ये वीडियो एक से दो दिन बाद आए, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा बर्थडे उसके बाद रक्षाबंधन, इस वजह से दिक्कत हो जाएगी डालने में, क्योंकि पास पास में ही है। तो देखिए इस मसाले को तो हम साइड में रखेंगे। इस मसाले को आप चार से पाँच महीने से ज़्यादा भी स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि इसमें हमने इसीलिए दाल नहीं ऐड करी है। और ये मसाला आप किसी भी प्रकार की कचौड़ी में डाल सकते हैं, सादा दाल मसाला भी बना, वो मसाला मसाला पूड़ी या मसाला कचौड़ी भी बना सकते हैं। तो देखिए जो दाल हमने अलग, जो मसाला हमने दाल में बना करके रखा था वो आटे में मिला लेंगे। तो हमने चार बाउल आटा ले लिया है, एक बाउल हमारा वो दाल का मसाला, और स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। और मोयन के लिए थोड़ी सी रिफाइंड लगाएंगे।
जिससे कि हमारे खस्ता और क्रिस्पी कचौड़ियाँ बने। देखिए इतने से ही हमारा एकदम यम्मी टेस्टी सा बन करके तैयार हो जाएगा। देखिए गाइस, ये प्रीमिक्स उन माओं के लिए बहुत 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 अच्छा है जिनके बच्चे दाल वगैरह नहीं खाते हैं। और ये आप प्रीमिक्स बना करके रख लीजिए और सुबह सुबह बस जल्दी से कचौड़ियाँ तैयार करिए और बच्चों को दे दीजिए। देखिए हमने डो लगा लिया है, तो बहुत हार्ड डो नहीं लगाना है और बहुत सॉफ्ट डो भी नहीं लगाना क्योंकि उसमें दाल ऐड किया है जो कि फूलेगा। तो इसको हम पंद्रह मिनट के लिए ऑयल लगा करके रख देंगे आटे को। तो ये देखिए हमें सॉफ्ट आटा मतलब बहुत सॉफ्ट नहीं, बहुत हार्ड नहीं, जैसे चपातियों का बहुत हार्ड हो, बहुत सॉफ्ट होता है और पूड़ियों का बहुत तो सॉफ्ट, बहुत हार्ड होता है। तो इस वजह से हमें बीच का आटा लगाना है, ठीक है, ना ज़्यादा सॉफ्ट ना ज़्यादा हार्ड। तो ये देखिए अब हम अपने चकले और बेलन पर लगा लिया है ऑयल। तो देख सकते हैं आटा हमारा किस तरह से है। अच्छे से इसकी रोल करेंगे, रोल करते हुए इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे मीडियम साइज़ की। तो देख सकते हैं एक बड़े नींबू के आकार की हमने लोई तोड़ी है, तो देख सकते हैं इस तरह से। तो सारी लोइयाँ हम तोड़ लेंगे और इस तरह से गोल करते हुए इसको हम बेल लेंगे। तो देखिए बेलना कैसे है, हमको हल्का सा लोई पर भी हल्का सा ऑयल लगा लेना है और इसे इस तरह से बेलना। देखिए अगर आप सूखा आटा लगाकर बेलना चाहते हैं तो उसको भी बेल सकते हैं, मगर थोड़ा सा सूखा आटा लगाने से ये होता है ना कि हमारा ऑयल जिसमें हम फ्राई करते हैं वो ऑयल ख़राब हो जाता है। इस वजह से हम इसको इसी तरह से बेल लेंगे। तो देखिए मीडियम थिकनेस की बेलनी है। हम इसकी कचौड़ियाँ बना रहे हैं तो बहुत ज़्यादा पतली नहीं बनाएंगे क्योंकि दाल पड़ी हुई है। तो इसी तरह से हम बेल बेल कर थोड़ी सी बेल कर रख लेंगे और फिर इनको हम फ्राई करेंगे, ठीक है। ये गर्मा गर्म खाएं या ठंडी खाएं, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी लगती हैं। तो देखिए इस तरह से हम बेल करके रख लेंगे। ये दूसरी भी देख सकते हैं आप। और हम आपको दिखाएंगे हमारी हर एक कचौड़ी बहुत अच्छे से फूल फूल कर आएगी। तो देखिए ये हमने आटा ढक कर रख देना है। जब तक हम वो थाली वाली ये बिली पड़ी है इनको हम सेकेंगे तब तक उस आटे को हम ढक करके अच्छे से रख देंगे, जिससे कि बाद में हम बनाएंगे। तो देखिए अभी हमने थोड़ी सी बना के आप लोगों को दिखानी है, क्यों? क्योंकि फिर बाद में हम एक तरफ बना बेलते भी जाएंगे और एक तरफ सेकते भी जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम सेक रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जब हमारी पूड़ी डालने के बाद ऊपर आ जाती है तो उसको हम करछी से धीरे से अंदर प्रेस कर देते हैं, जिससे कि ये फूल कर आ जाए। डो डालकर ज़रूर देख लें, अगर हमारा डो डालने से दो से तीन मिनट में ऊपर आ जाता है तो इसका मतलब ऑयल अच्छे से हो गया है। तो ये देखिए पहली वाली पूड़ी हमारी फूल कर आ गई है और हमने और एक्स्ट्रा तीन पूड़ियाँ डाल दी हैं। देखिए हम आपको ज़्यादा ज़्यादा डाल कर दिखा रहे हैं, जिससे कि आप लोगों को ये शंका ना रहे कि हमारी कोई भी पूड़ी ऐसी नहीं है जो फूली ना हो। तो आप देख सकते हैं इसमें तीन पूड़ियाँ पड़ी हैं, तीन की तीनों अच्छे से फूल गई हैं। और भी हम डाल देंगे एक। तो इस तरह से हम जितनी ऑयल है, जितना ऑयल है उसमें उतनी पूड़ियाँ डाल सकते हैं। देखिए चार पूड़ियाँ हमने डाल दी थी और ये अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी हैं। तो ये देखिए बन करके तैयार हैं गर्मा गर्म कचौड़ियाँ। इनको हमने छोले की सब्जी के साथ सर्व किया है। आपको जिसके साथ भी सर्व करना, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी खस्ता करारी कचौड़ियाँ तैयार हैं। तो अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब।